Good morning. Latest update और इस समय की बड़ी खबर यह है कि सरकार ने एक साल के लिए गुटखा, पान मसाला, खैनी, तंबाकू पर प्रतिबंध लगा दिया है। पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है और इस संबंध में अधिसूचना भी जारी कर दी है। तो आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स, नई नई जानकारियाँ आपको लगातार मिलती रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। भारत की राजधानी दिल्ली में अरविंद केजरीवाल सरकार ने गुटखे और पान मसाले के निर्माण, स्टोरेज और बिक्री पर लागू रोक को बढ़ा दिया है। अब राजधानी में गुटखे, पान मसाले, तंबाकू व खैनी आदि की बिक्री एक साल के लिए प्रतिबंधित हो गई है। इस बारे में खाद्य सुरक्षा आयुक्त डीएन सिंह ने इन उत्पादों पर प्रतिबंध के संबंध में एक अधिसूचना जारी की। आइए जान लेते हैं कि दिल्ली के उप राज्यपाल जी ने इसके बारे में क्या कहा है। तो मामले की जानकारी देते हुए खाद्य सुरक्षा आयुक्त डीएन सिंह ने बताया कि गुटखा, पान मसाला, तंबाकू समेत ऐसे कई मादक उत्पाद आम लोगों की सेहत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इन पदार्थों के कारण देश की भावी पीढ़ियों की जैविक संरचना पर भी फर्क पड़ रहा है और विशेषकर जो कैंसर की बीमारी है, माउथ कैंसर जो है वो गुटखे और पान मसाले की वजह से हो रही है, इसलिए इस पर एक साल के लिए रोक लगा दी है। तो जानते हैं कि इसके बारे में पुराने निर्देश क्या थे। तो इस बारे में आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने पहले ही तंबाकू व निकोटीन वाले उत्पादों पर एंटी केकिंग एजेंट के तौर पर रोक लगा रखी है। वहीं अब खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2006 की धारा तीन के तहत मिले अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए दिल्ली में एक साल के लिए तंबाकू के निर्माण, भंडारण और वितरण को भी रोक दिया गया है। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए। Okay, thank you.